नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा छह में विज्ञान सॉरी समाज विज्ञान पढ़ेंगे। हमारा एसएस का पहला पाठ चल रहा था। इसके पिछले वीडियो में मैंने आपको पाठ एक में पेज नंबर एक और दो तक कंप्लीट करवा दिया था। तो आशा करती हूँ आपने भी घर पे जितना मैंने चलाया उतना आपने एक बार घर पे ज़रूर रिपीट किया होगा। आज जो हम पढ़ने वाले हैं पेज नंबर हमारा तीन है। पेज नंबर तीन से आज मैं आपको स्टार्ट कराऊँगी पढ़ना। तो चलो बच्चों, मैं ये पाठ जहाँ से कल छोड़ा था वहाँ से ये पढ़ना मैं स्टार्ट करी। आप ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, उसके बाद घर पे भी आपको एक बार रिपीट करना है। तो चलो मैं पढ़ रही हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। जिनका वर्गीकरण उनके कार्य के आरंभ पर हुआ था, पुरोहित जो विविध यज्ञ अनुष्ठान करते थे, दूसरे समूह राजा का था जो प्रजा की रक्षा, धर्म की रक्षा और न्याय देने का कार्य करते थे। तो यहाँ पे लोग सभा हमारा पहरे, हमारा पैराग्राफ था बच्चों, लोग समूह और उनकी पहचान। तो इसमें अलग अलग प्रकार के वर्गीकरण का कार्य आधार किया गया था। जो पुरोहित लोग थे मतलब जो यज्ञ करते थे, अनुष्ठान करते थे, पूजा पाठ, ये सारा काम पुरोहित लोगों को मतलब पंडित लोगों को सौंप दिया गया था। दूर, दूसरे जो समूह के लोग थे वो प्रजा की रक्षा करते थे मतलब न्याय, धर्म और कार्य, सारा कार्य वो राजा को सौंप दिया गया था। आप राजाओं के बारे में जो सोच रहे हैं वो उसी तरह के राजा नहीं है। वो लोग किसी भी बड़े राजधानी या महल में नहीं रहते थे। ना तो उनके पास कोई सेना थी और ना ही कोई कर वसूली थी। राजा के बाद लगभग उनका पुत्र ही शासक शासक बनेगा यह भी तय नहीं था। जनता अथवा पूरी समुदाय के लिए दो शब्द का उपयोग होता था। एक शब्द था जन और दूसरा शब्द था वेश। तो बच्चों राजा राजा का नाम लेते ही हमारे मन में हो जाता कि उसके पास महल, बहुत सारी सेना, बहुत सारे हथियार होंगे। और राजा के मरने के बाद फिर उनका उस गद्दी पे राजा ही बैठेगा। तो इस समय में ऐसा राजा नहीं था। यहाँ के लोगों की बड़ी राजधानी, उसके पास न कोई महल, न कोई सेना और ना ही कोई कर वसूल करने का ऐसा कुछ नियम होता था। और ना ही इस समय में ऐसा नक्की भी नहीं था कि अगर राजा मरे तो उनका पुत्र ही शासन व्यवस्था संभाले, ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ की जो जनता थी वो समुदाय के लिए सिर्फ़ दो ही शब्द का प्रयोग करती थी, उपयोग करती थी। तो वो दो शब्द थे जन और दूसरा शब्द था वेश। ऋषि वेद के वेश और जनों के नाम मिलते थे। हमें पूर्व जन या वेश, भारत जन या भारत वेश जैसे कई उल्लेख मिले हैं। तो जब हम ऋषि वेद के बारे में बुक हमें पढ़ने को मिला बच्चों तो उसमें जन और पुरुष जन या भारत जन जैसे अनेक प्रकार का उल्लेख हमें पढ़ने को मिला। जिन लोगों ने इस प्रार्थनाओं की रचना की थी, वे अपने आप को आर्य कहते हैं तथा अपने अनेक विरोधों को दास या दायुसु कहते हैं। दायुसी प्रकार के लोग यज्ञ नहीं करते थे और कदाचित उनकी भाषा भी अलग थी। उसी वेद काल में आज के वर्तमान पंजाब के आसपास उसी समय सत्राद्रुत के प्रदेश में विषयकर उत्तर भारत खंड में उनका निवास रहता था। तो आप बता दें बच्चों कि जिन लोगों को प्रार्थना करने, जो लोग इस समय में प्रार्थना करते थे तो उन्हें एक समाज में बांट दिया गया था, उन्हें आर्य के नाम से जाना जाता था। मतलब उन्हें एक जाति बना दी गई थी कि वो आर्य समाज में रहते हैं। और जो इनका विरोध करते थे, इनके विरुद्ध में भी दास थे और दास से, दास या दायुसु कहा जाता था। ये लोगों को यज्ञ करना या यज्ञ करना का छूट नहीं दी गई थी, ये लोग यज्ञ नहीं कर पाते थे। और कदाचित इनकी भाषा भी ऐसा कहने में आता है कि इनकी भाषा भी अलग थी, ये क्या बोलते थे वो समझ में नहीं आता था। लेकिन वर्तमान वर्तमान काल में जो पंजाबी लोग थे उनके आसपास सत्ता सिद्धू यानी प्रदेश के विषय कर उत्तर भारत खंड में इनका निवास रहता था। जिन युग में उप महाद्वीप के उत्तर पश्चिमी वेद की रचना हो रही थी, उसी समय भारत खंड के अन्य स्थानों पर एक भिन्न प्रकार से ही अन्य शैली के लोग समूह अपना जीवन व्यतीत बिता रहा था। तो आपको बताएँ बच्चों, उप महासागर और उप महासागर भी था। ये उत्तर और पश्चिम के वेदों में इसकी रचना हमें देखने को मिलती है। भारत में भारत खंड के अनेक प्रकार के विभिन्न प्रकार की शैलियाँ का समूह यहाँ पे जीवन अपना व्यतीत करते थे। आप ये जो चित्र में देख रहे हैं बच्चों, ये महापाषाण है और ये लोहे के हथियार हमें इस युग में मिले थे। महापाषाण, ये आपको महापाषाण युग के इस प्रकार का होता था और ये लोखंड के हथियार उस समय हमें देखने को मिले थे। उपयुक्त चित्र, मतलब ये ऊपर के चित्र के बारे में यहाँ पे बताया गया। यहाँ शिला खंड महापाषाण यानी महाबड़ा पाषाण पत्थर, ये एक प्रकार का बहुत बड़ा पत्थर होता था जिसका नाम महापाषाण रखा गया था। इसे नाम से पहचाना जाता था। इसे शिलालेख, शिलाखंड हुआ करता था और यहाँ पे बहुत सारे पत्थर हुए करते थे, इसीलिए इसका नाम महाबड़ा यानी इसका महापाषाण, तो इसका नाम था महाबड़ा यानी बहुत बड़ा एक पाषाण पत्थर के नाम से इसे जाना जाता था। इस पत्थर को दफना, दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा उसे अच्छे से लगाया जाता था। महापाषाण कर्ब बन, कब्र बनाने की प्रथा लगभग तीन हज़ार वर्ष पूर्व शुरू हुई थी। ऐसी अवशेष दक्षिण भारत तथा उत्तर पूर्व भारत में से मिलता है। ये पत्थर में कब्र में लगाया जाता था और इसकी प्रथा बच्चों तीन हज़ार वर्ष से पहले ही से शुरू हुई थी। ये लोग दक्षिण से पूर्व भारत में हमें ये देखने को मिला था। मृतक शरीर को दफनाने के लिए तैयार किया गया पत्थर, उसे हम महापाषाण पत्थर के नाम से जाना, यानी जो बच्चों मर जाते थे और उन्हें दफनाया जाता था, उनके साथ ये पत्थर दफनाया जाता था। ज़मीन के ऊपर भी देखने को मिलते थे। कभी कभी पूर्वता वेदों को गोल आकार से सजाए हुए पत्थर मिलते थे। कई बार अकेला खड़ा पत्थर भी प्राप्त होता था। ऐसे पत्थर ज़मीन के नीचे मूत्र देव के साथ दबे हुए साबुत की तरह मिलते थे। तो बच्चों, जो ये पत्थर आपने देखा तो कभी कभी जो इंसान मर जाते हैं और उन्हें दफनाया जाता है, उनके साथ ये पत्थर हमें मिलते थे। कभी कभी ये महान पत्थर हमें ऐसे भी देखने को मिले हैं और कभी कभी ऐसे सजाए आकार, जैसे आपने पिक्चर में देखा कि ये सजाया है, इस तरह भी से भी हमें देखने को मिलते थे। लेकिन ज़्यादातर ये पत्थर जो इंसान मर जाता था, उनकी कब्र के साथ, साबुत के साथ हमें देखने को मिले। महापाषाण के निर्माण, महापाषाण के निर्माण के लिए लोगों को अनेक प्रकार के कार्य करने पड़ते थे। तो बच्चों बता, मैं आपको बता दूँ, ये पत्थर ऐसे ही नहीं मिल जाया करते थे, इसका निर्माण किया जाता था, अनेक प्रकार के कार्य किए जाते थे और उन्हें अनेक प्रकार से अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, तब जाके ये पत्थर उन्हें मिले। आपको एक प्रवृत्ति करने को बताया गया है बच्चों, लोग किस प्रकार का कार्य करते होंगे उसकी सूची बना, मतलब ये जो महापाषाण पत्थर है उसे प्राप्त करने के लिए या फिर उसे किस प्रकार से लोगों के साबुत के साथ रखा जाता था, उस कार्य करते होंगे, उसकी सूची आपको यहाँ पे बनानी है। इन सभी करबों का वो में समानता थी। सामान्यतः मृतकों को विशेष प्रकार की मिट्टी के बर्तन के साथ दफनाया जाता था। ज्यादातर काली लाल मिट्टी के बर्तन का उपयोग ऐसे कामों में किया जाता था। अनेक अनेक स्थानों पर मृतक देह के साथ लोहे के औजार, हथियार, घोड़ों के कंगाल, अन्य सामग्री, पत्थर तथा सोने के गहने भी रखे जाते थे। तो आपको बता दूँ बच्चों कि जब कब्र की कब्र मतलब जब दफनाया जाता था, जो इंसान मर जाता था उसकी कब्र बनाकर दफनाए जाते थे, तो उनके साथ मिट्टी के बर्तन भी दफनाए जाते थे। लेकिन अधिकतर इनके साथ जो मिट्टी के बर्तन होते थे वो काले या लाल मिट्टी के बर्तन का उपयोग करके और दफनाया जाता था। जो इंसान मरा हो उसके साथ ये लोग लोहे के औजार, हथियार, घोड़े के कंगाल, घोड़ों की हड्डी होती ना वो, और अनेक प्रकार की सामग्री, यानी जो इंसान मरा हो उसके साथ ये सारी सामग्री, उसे जो जो पसंद था वो सोने के गहने भी उसके साथ दफनाए जाते थे। लोगों के खाने में परस्पर भिन्नता।
अब आगे की हेडिंग है बच्चों, लोगों के खान पान में परस्पर भिन्नता। पुरोहितिक वेदों का सामना है, मानना है कि कंगाल के साथ पाई गई चीजों मृत व्यक्ति की ही होगी। कभी कभी एक कब्र की तुलना में दूसरे कब्र को ज्यादा वस्तुएँ मिलती थी। ब्रह्मगिरी में से एक व्यक्ति की कब्र में तैतीस तैतीस सोने के मनके और शंख मिले, बल्कि कुछ हाड़ पिंजर के साथ तो केवल मिट्टी के बर्तन ही पाए जाते थे। इन दफनाई गई वस्तुओं से लोगों को प्राय सामाजिक स्थिति की भिन्नता उजागर होती थी। कुछ लोग तो अमीर थे तो कुछ लोग गरीब थे, कुछ सरदार थे तो कुछ अनुयायी थे। उनके आर्थिक असमस्या का अवशेष आधार पर समझा जा सकता था। इनाम गाम स्थल भीम नदी के सहायक घोड़ो नदी के किनारे तो एक स्थल है। इस जगह पर ईस्वी सन छत्तीस सौ, तीन हजार छह सौ से सत्ताईस सौ वर्ष पूर्व लोगों के रहने का सबूत पाया गया है। कई बार तो लोगों के घरों में घरों में ही दफनाया जाता था। दफनाए गए शव के साथ बर्तन भी पाए गए थे, तो कदाचित इनके भोजन या पानी के लिए रखे गए होंगे। पूर्वोत्तन को इनाम गांव में गेहूं, जो चावल, दाल, बाजरी और तेल के बीज भी मिले हैं। इसके अलावा कई पशुओं की हड्डी भी मिली है। तो बच्चों, लोगों के खान पीन में परस्पर भिन्नता होती थी। पुरोहितों के मानना ये था कि जो कंगाल यानी जो व्यक्ति को दफनाया जाता था, उस व्यक्ति को जो जो चीजें पसंद हो उस वो वो चीजें कभी-कभी वो लोग रखते थे। लेकिन कभी-कभी क्या, जब ये खुदा खुदाई काम शुरू हुआ तो कभी-कभी कुछ कब्रों के साथ हमें बहुत और दूसरे कब्र की तुलना की जाए तो दोनों कब्रों में बहुत अंतर मान देखा जाता था। जो ब्रह्मगिरी का कब्र था वहां पे तो मतलब क-, कोई कब्रों के साथ यानी कोई ला-, जो मृतक देह था उसके साथ बहुत सारी चीजें मिलती थी और कहीं-कहीं तो उसे केवल हड्डी और मिट्टी के बर्तन ही मिलते थे। एक बार तो ब्रह्मगिरी में से एक व्यक्ति की कब्र खुदाई की गई तो कब्र मिला तो उसके साथ तैंतीस सोने के सिक्के और मनके और शंख भी वहां पे प्राप्त हुए। तो इन सबसे ये मानना जाता है कि उस समय भी, भी कुछ लोग गरीब थे, कुछ लोग अमीर थे, कुछ लोग सरदार थे, अनेक प्रकार के लोग उस समय भी थे। इनामगी स्थल होता है और भीम नदी की सहायता से घोड़ों के किनारे, घोड़ों नदी के किनारे अनेक प्रकार से यहाँ पे मृतक देह भी मिले थे। और कितने लोगों ने तो क्या किया था, कुछ लोगों ने तो मृतक देह यानी कब्र बनाकर घर में ही दफना दिया गया था और उनके साथ बर्तन और पानी पीने के गिलास भोजन भी रखा गया था। और कुछ कब्रों के साथ तो गेहूं, चावल, दाल, बाजरा, तेल के बीज भी हमें मिले और साथ में पशुओं की हड्डी भी हमें मिली है। तो इस तरह से बच्चों जो हमारा पाठ एक था छठी में जो पाठ हमारा एक था वो आज क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। और आप देख रहे हैं कि सिर्फ़ दो ही प्रश्नों के उत्तर हैं। तो आपको क्या करना है, ये पाठ आपको पेज नंबर एक से लेके चार तक एक बार फिर से रिपीट करना है, पूरा अच्छे से पढ़ लेना है और फिर बाद में ये दो प्रश्न उत्तर आपको नोट में, समाज की नोट में लिखना है। स्वाध्याय पोथी हो तो स्वाध्याय पोथी में भी पाठ एक आपको कंप्लीट करना है। तो यही आपका घर काम है और घर काम अच्छे से पूरा करिएगा और ये पाठ आपको फिर से एक बार पढ़ना है। धन्यवाद।